Again it's a personal choice, but आपके हिसाब से कौन सा सबसे अच्छा है? Vegan होना अच्छा है, वेजिटेरियन होना अच्छा है या मीट ईटर होना अच्छा है?
जब से हमारा डेवलपमेंट शुरू हुआ है, यानी हमें आलू और भालू के बीच का फ़र्क पता चला है, तभी से मानव जाति इस बात पर बटी हुई है कि क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। डाइटरी प्रेफरेंस का एक पूरा स्पेक्ट्रम है, फ्रॉम Vegan या जैन कल्चर जो एक बहुत ही रेस्ट्रिक्टेड डाइट लेते हैं, टू ऐसे लोग जो कि कुछ भी बिना रिस्ट्रिक्शन के खा लेते हैं if it's permitted by law. हम सब इसी स्पेक्ट्रम में कहीं ना कहीं आते हैं। आप जिस भी श्रेणी में आते हो, यहाँ पर ये क्लियर कर देना बहुत ज़रूरी है कि क्या खाना चाहिए और क्या नहीं, ये पर्सनल प्रेफरेंस, पर्सनल चॉइस होनी चाहिए, समाज के या जाति के या धर्म के लेवल पर नहीं। If it's permitted by law you should be able to eat it if you want. ना ही हम इस वीडियो में किसी डाइट को प्रमोट कर रहे हैं और ना ही किसी और डाइट को नीचा दिखा रहे हैं। बेसिकली हम इस वीडियो में बिना धर्म और पॉलिटिक्स को टच किए डाइटरी प्रेफरेंस के पीछे के science, stigma, सोशल एक्सेप्टेंस और इससे जुड़ी भ्रांतियों यानी मिसकंसेप्शंस या मिथ्स के बारे में बात कर रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Ravi और यह है Logical Aayaam. अभी रिसेंटली मैंने Arpit फ्रॉम Arpit Explains से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एंगेजिंग बातचीत करी। पूरा podcast वीडियो देखना चाहते हैं तो वो आपको हमारे नए चैनल Logical Cast पर मिलेगा और वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, तो आप उसे ज़रूर जाकर देखिए। अगर आप उन लोगों में से हैं जो अंडा मांस मछली नहीं खाते और अपने आप को इस बात का दिलासा देते रहते हैं या गर्व करते रहते हैं कि हम तो जीव हत्या नहीं करते और जो अंडा मांस मछली खाते हैं वो बहुत बड़े अपराधी हैं, तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। Let's start the discussion and dialogue.
जो कि हमारे देश में धर्म से भी ज़्यादा या उतना ही जिस पे लोग सेंटिमेंटल हैं कि आपके डाइटरी प्रेफरेंस, जिसको भी आयरॉनिकली धर्म से जोड़ लिया जाता है कई बार, कि जैसे वेजिटेरियन होना या नॉन वेजिटेरियन होना या Vegan होना। अगेन ये भी there is no such thing as complete vegetarian और कंप्लीट नॉन वेजिटेरियन, ये भी एक मिसनॉमर है क्लासिफिकेशन।
हुँ।
और भारत में एक बड़ा तबका है जो खुद को प्योर वेजिटेरियन बोलता है, बट वो लैक्टो ओवो वेजिटेरियन है, यानी दूध पीते हैं, अंडे खाते हैं और सब्जी खाते हैं।
दूध पीते हैं, अंडे खाते
Again it's a personal choice, but आपके हिसाब से कौन सा सबसे अच्छा है? Vegan होना अच्छा है, वेजिटेरियन होना अच्छा है या मीट ईटर होना अच्छा है?
आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना अफ़ोर्ड कर सकते हो।
हम्म
आपकी पॉकेट कि कितना अफ़ोर्ड करती है, आपका शरीर कितना अफ़ोर्ड कर पाता है उस चीज़ को।
हम्म
तो अगर आप कर सकते हो, आपका शरीर इस काबिल है कि आप कंप्लीटली Vegan डाइट पर सर्वाइव कर सकते हो और आपकी पॉकेट भी इतनी हैवी है कि आप आप उसको झेल सकते हो, बिल्कुल आप Vegan हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप ये ज़िद लेकर बैठ जाओ कि भई सबको Vegan हो जाना चाहिए। अब आप हर बंदे की नहीं पॉकेट इतनी अलाउ कर रही।
हम्म
लेकिन ये लोग क्या करते हैं, फैक्ट्स को भी झुठलाते हैं। ये इस चीज़ को मानने को राज़ी नहीं होते। ये कहते हैं कि भई क्यों, क्या दिक्कत है, सब्जियों पर ज़िंदा रह सकते हैं, दालें खा लें, दालों से प्रोटीन मिल जाएगा। लेकिन आप एक बार उन चीज़ों को समझो तो सही, वो जो आपके शरीर की ज़रूरतें हैं वहाँ से पूरी हो नहीं हो पा रही हैं, नहीं हो पा रही, उनके पीछे क्या चैलेंजेस हैं।
हम्म
अब जैसे दाल की बात करते हैं कि कहते हैं दालों से प्रोटीन मिल जाएगा। भई 100 ग्राम दाल आप खाते हो, 100 ग्राम कच्ची, पकी हुई नहीं, 100 ग्राम कच्ची दाल आप खाओगे तो उससे आपको 22 ग्राम प्रोटीन मिलता है। आपके शरीर की जो नीड है, अगर आप सेवेंटी के जी के हो तो आपको सत्तर ग्राम प्रोटीन चाहिए, अब बाईस ग्राम मिला और उस सौ ग्राम दाल को पकाना ज़रा वो कितनी हो जाएगी और कितनी दाल खाओगे फिर आप पूरे पूरे दिन दाल ही खाते रहोगे।
हम्म। घर के लिए पूरी।
फिर उसमें भी क्या है, दालों में कंप्लीट अमीनो एसिड प्रोफाइल नहीं मिलता, आपको डिफरेंट सोर्सेज पर जाना पड़ेगा।
सही।
तो चैलेंजेस हैं Vegan होने के लिए, लेकिन हाँ मैं कहूँगा कि ऐसा भी नहीं है कि नहीं हुआ जा सकता, हो जाओगे, लेकिन आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। आपकी फूड में बहुत वैरायटी आपको ऐड करनी पड़ेगी और प्रोटीन इनटेक का खास तौर पे ध्यान रखना पड़ेगा और आपको सप्लीमेंट्स भी लेने ही पड़ेंगे, उसके बिना आप नहीं सर्वाइव कर पाओगे। तो इतना सब अगर आप पेन ले सकते हो तो आप हो जाओ। लेकिन बहुत सारे लोग मैं देखता हूँ अपने देश के अंदर वो नहीं है इस स्थिति में कि वो इतना सब कर सकते हैं। उनके लिए तो दो जून की रोटी या कहें कि मतलब एक कंप्लीट हेल्दी डाइट ही अगर उनको मिल जाए कैसे भी करके, वही वही बहुत बड़ी बात है उनके लिए।
हम्म।
तो वो कहाँ Vegan हो जाएंगे? तो नहीं। और फिर हर किसी का शरीर भी है, ये भी मैंने देखा है कि कुछ लोग हैं जो Vegan डाइट लेते हुए उनका शरीर अच्छे लंबा सर्वाइव कर जाता है, दिक्कत नहीं आती उनको। कुछ लोग होते हैं उनको बहुत जल्दी दिक्कत आ जाती है। तो ये चीज़ मैंने भी झेली हुई है, मैं भी कुछ टाइम Vegan रहा हूँ और मैंने भी जो है शरीर पे झेला है अपने।
अच्छा।
मुझे पता है कि भाई मेरा शरीर नहीं है इस तरह का कि मैं जो है Vegan डाइट सर्वाइव कर सकूँ। और फिर वो उतना फिर पॉकेट पे लोड भी मैंने नहीं डालना चाहता फालतू में। तो मैंने कहा ठीक है फिर अपना, क्योंकि वेजिटेरियन तो था ही मैं, तो मैंने कहा ठीक है थोड़ा बहुत अपना लेके लेते रहेंगे, थोड़ा सप्लीमेंट्स लेंगे, तो इस तरह से चल रहा है।
हम्म।
लेकिन मतलब मुश्किल है, जो लोग कर रहे हैं भाई ठीक है, उनको सैल्यूट है। और फिर एक चीज़ और है कि यहाँ पर हमारे इंडिया में हम देखें ख़ासतौर पे, तो यहाँ की वो कंडीशन भी नहीं है। मतलब आप जैसे फॉरेन में आप देखो तो वहाँ पर क्या है, ओवर कंजम्पशन है, तो वो ओवर कंजम्पशन के दौर की साइड में है, तो वो अगर थोड़ा सा उधर से रिलीफ मिलता है, अगर वो उसको छोड़ते हैं, क्योंकि हम देखते हैं वहाँ पर क्रॉप्स उगाई जा रही हैं स्पेशली एनिमल्स को फीड कराने के लिए, फीडिंग क्रॉप्स उगाई जा रही हैं, उनको फीड करा रहे हैं, तो वहाँ पर वो चीज़ ठीक है, क्योंकि वो उन फीडिंग क्रॉप्स की जगह अगर आप इंसानों के लिए उगाओगे तो वो ठीक है, कुछ कार्बन जो है उसमें कुछ कमी आएगी।
हम्म। क्या?
बट इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में क्या है, आप देखो कि अगर किसी भी किसान में जाओ, थोड़ा बहुत गाँव वाँव में घूमो, आपको पता चलेगा कि उनके लिए फीडिंग क्रॉप्स नहीं उगाई जा रही। जो हमारी फूड वेस्ट होती है बची हुई, जो आप गेहूं आप निकाल लेते हो, जो भूसा बचता है, भूसा वो खा लेती है।
क्या?
उसके अलावा और भी बहुत सारा जो हमारा फूड वेस्ट है, जैसे नारियल सॉरी जो उसका सरसों का तेल होता है, उसकी वो खली निकलती है, वो खली उनको फीड कराते हैं।
खाली।
तो ज़्यादातर वो जो फूड वेस्ट है जो बचता है वो सब उनको फीड कराया जा रहा है। थोड़ा बहुत कहीं कुछ क्रॉप उगाई जा रही हो तो उसको कह नहीं सकते। तो इतना ज़्यादा कार्बन फुटप्रिंट जो है हम नहीं जनरेट कर रहे, अब हाँ, जो भी हमारे यहाँ पर जो हो रहा है, तो हम क्यों खामखा वेस्ट को कॉपी करें इस मामले में कि अगर वो ऐसा कर रहे हैं तो हम भी ऐसा करेंगे।
हम्म।
अब यहाँ पर एक चीज़ और मैं अ, ले आता हूँ क्योंकि वरना फिर उसकी वजह से वो बहुत कमेंट आएँगे आपके पास कि एनिमल क्रुएलिटी की बात नहीं करी।
हम्म हम्म।
ठीक है, ये बात भी मैं एक्सेप्ट करूँगा कि वाक़ई में एनिमल क्रुएलिटी बहुत बड़ा मुद्दा है और इस पर बात होनी चाहिए और इसका हमें अल्टरनेट ढूँढना चाहिए कि हम कैसे इस क्रूर जो प्रैक्टिस है, उसको हम बंद कराएँ। लेकिन वो अल्टरनेट ऐसा निकलना चाहिए कि वो हमारी जान पर बन के ना निकले। ऐसा ना हो कि हम हमारे जो लोग हैं अ, जो हमारे देश के लोग हैं, वो अंडर न्यूट्रिशन रह जाएँ, उनको अ, जानवरों को बचाने के चक्कर में। तो उसका कुछ ना कुछ अल्टरनेट ऐसा नि, निकाला जाना चाहिए। अब जैसे कि अ, कुछ मैंने सुना है कि ऐसा आ रहा है कि लैब ग्रोन मीट जैसा कुछ कॉन्सेप्ट है अभी, हालाँकि काफ़ी महँगा है, मे बी इन फ्यूचर वो सस्ता हो जाए, तो वो एक अल्टरनेट हो सकता है।
यस।
या और जीएमओ के थ्रू हम कुछ ऐसे अ, ऐसी कुछ दालें या कुछ ऐसे सोयाबीन वगैरह कुछ ऐसे बना लें जो जिनमें कि अच्छी क्वांटिटी में प्रोटीन और अच्छी अमीनो एसिड प्रोफाइल वगैरह मिल जाए, तो वो भी एक अल्टरनेट हो सकता है। तो साइंस ही इस गुत्थी को सॉल्व करेगा, तो उसकी तरफ ही हमें जाना पड़ेगा और वहीं से कुछ सॉल्यूशन निकल के आएगा।
तो जैसे आपने बोला ना कि जो आर्टिफिशियल मीट है एक्चुअली सिंगापुर की एक कंपनी है जो कि इसमें स्पेशलाइज करती है, जिसमें आई थिंक कुछ सेलिब्रिटीज़ ने भी इन्वेस्ट किया है। तो उसमें जो वो उनका beef no meat beef burger होता है, बीफ बोलने से <laughs> बहुत कमेंट आएंगे, बट वो नो मीट बीफ है, तो उसमें it's actually taste like cheese burger जो आ, बाकी देशों में होता है। इंडिया में तो बैन है सब कुछ, बट आयरॉनिकली इंडिया दुनिया का सबसे बड़ा बीफ एक्सपोर्टर है, दुनिया का मतलब सबसे ज़्यादा बीफ भारत से एक्सपोर्ट होता है, बट रिगार्डलेस तो वो वो जो कंपनी है सिंगापुर की, वो स्पेशलाइज करती है इस तरह के artificial not so meat kind of situation में। और दूसरी बात, वो जो मिल्क की बात करी, वो भी आर्टिफिशियल मिल्क एक कंपनी बना रही है जो कि आर्टिफिशियल होगा, मतलब लैब ग्रोन होगा, बट उसमें सारे प्रोटीन जितना भी मिल्क का प्रोफाइल होता है उसके हिसाब से बिल्कुल एग्जैक्ट टेस्ट और एग्जैक्ट न्यूट्रिशन वैल्यू होगा। तो जो एनिमल क्रुएलिटी वाला बात है वो this will be taken care very very soon. और Vegan वाली बात तो जैसे है, आपने बिल्कुल सही कही कि अमीरों का बोलना नहीं चाहिए, बट अमीरों के चोचले हैं Vegan बेसिकली, क्योंकि गरीब आदमी नहीं अफोर्ड कर सकता और आ, नहीं कर सकता।
नहीं कर सकते।
और दूसरी बात, जो विटामिन और प्रोटीन डेफिशिएंसी होगी उसको पूरा करने के लिए आपको आ, इतना अत्यधिक फूड का सेवन करना पड़ेगा कि आपको ब्लोटिंग और दस तरह की गट इश्यूज़ का सामना करना पड़ेगा।
हम्म।
ये ये लोग इस चीज़ को नहीं समझते। तो बेसिकली कुछ लोग, सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ लोग आजकल जो एक मूवमेंट चल गया, फैशन चल गया कि Vegan बनना ज़रूरी है, उस तरफ मुड़ जाते हैं और उस बेसिस उसीलिए वो Vegan होते हैं। कुछ लोग, अगेन मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, बट बाकी लोग जो एनिमल क्रुएलिटी के लिए Vegan बने हैं उनके लिए एक बेसिक लॉजिक है कि अगर आप Vegan बने हैं तो क्या आप ज़ीरो एनिमल क्रुएलिटी कर रहे हैं?
हम्म।
अपने आप से पूछिए।
नहीं।
नहीं, ऐसा कोई इंसान नहीं है या ऐसा कोई ऑर्गेनिज्म नहीं है जो ज़ीरो क्रुएलिटी कर सकता है, राइट? Vegan बन के भी इट्स इट्स इम्पॉसिबल.
पॉसिबल ही नहीं।
जब अपना घर भी बना रहे हैं हम, उसकी जो खुदाई कर रहे हैं, उसमें हज़ारों लाखों करोड़ों जानवर जो हैं उनको या तो घर छोड़ना पड़ रहा है या अपनी जान देनी पड़ रही है।
हुँ।
तो घर भी अगर आप बना रहे हैं तो भी आप एनिमल क्रुएलिटी कर रहे हैं। तो वो जो एनिमल क्रुएलिटी वाला चीज़ है ना, वो उसमें वो वहाँ पे क्रिएट करता है कॉन्फ्लिक्ट।
नहीं। नहीं, इवन जो हम क्रॉप्स उगा रहे हैं, उसमें भी तो एनिमल क्रुएल्टी हो रही है।
यस यस
उसमें आप कितना पेस्टिसाइड डालते हैं, कितने कीड़े मरते हैं, कितने चिड़िया और जो और अ, उसके लिए भी आप ज़मीन खाली कराते हैं, जंगल साफ़ होते हैं, कितने जो है लोगों का कितने जो पशु-पक्षी उनका आवास उजड़ उजड़ जाता है।
हाँ हाँ।
तो वो वहाँ भी क्रुएल्टी है।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ, मैं उसी पर आ रहा था। जैसे मैं एक एक podcast सुन रहा था जिसमें एक फार्मर अपनी बात कर रहा था, विद इंग्लिश podcast था, कि जो वो गाजर उगाता है या कोई भी एक क्रॉप उगाता है तो जितने एफिड्स होते हैं या जितने भी आ, किसी भी तरह के एनिमल जो क्रॉप को खा सकते हैं, उनको टनों में उनको मारना पड़ता है उस क्रॉप को प्रोटेक्ट करने के लिए।
हुँ, हुँ।
क्योंकि ऑर्गेनिक जब खेती की जाती है तो उसमें ना कोई पेस्टिसाइड आप डाल सकते हो, स्पेशली जो यूएसडीए का जो स्टैंडर्ड है उसमें आप पेस्टिसाइड नहीं यूज़ कर सकते।
हुँ। हुँ, हुँ।
कुछ पेस्टिसाइड यूज़ कर सकते हैं एक क्वांटिटी में, but after a certain point you are not permitted to use pesticide. So उस केस में आपको मैनुअली उन इन जानवरों को मारना पड़ेगा। तो ये जो एनिमल क्रुएलिटी है वाला मुद्दा है वो इस केस में भी वो uh, वहाँ पर प्रॉब्लम आती है। पर दूसरी इसमें ये भी तो चीज़ है ना, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप किसी को बताते हो कि मेरी डाइटरी प्रेफरेंस ये है, कुछ भी हो फॉर एग्जांपल, तो उसको लोग बहुत जजमेंटल तरीके से लेते हैं, बोलते हैं कि भाई तुम आ, ऐसा कैसे कर सकते हो, और वो आपको दोषी ठहराने लग जाते हैं।
हुँ। हुँ।
क्योंकि डाइटरी प्रेफरेंस हमेशा एक पर्सनल मुद्दा होना चाहिए कि मेरे को जो ठीक लगता है अपनी बॉडी के लिए, जो मेरी इकोनॉमिक कंडीशन के हिसाब से ठीक है वो मुझे खाना है, बाकी मुझे नहीं ठीक लगता मैं नहीं खाऊंगा।
हुँ। हुँ। सही।
As long as it's permitted by law it should be allowed.
हुँ।
ये सिंपल डेफिनेशन है मेरे हिसाब से।
बिल्कुल, बिल्कुल। क्योंकि खाना जो है ना बहुत ज़रूरी हिस्सा है हमारे जीवन का और हम इतनी जो मेहनत करते हैं उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा है कि भई हम चाहते हैं कि हमें अच्छा खाना मिले।
यस।
उसी को को उसको आप किसी को कहो कि आप वो चीज़ को कॉम्प्रोमाइज़ कर ले, तो आप बहुत बड़ी चीज़ का त्याग करने को कह रहे हो उससे।
वही है कि पहले ही जो भारत में, स्पेशली भारत की बात करें तो जो न्यूट्रिशन अवेलेबिलिटी है, जो बायो अवेलेबिलिटी है फूड की, वो काफ़ी कम है न्यूट्रिशन वाइज और compare to any other European country और नॉर्थ अमेरिकन कंट्री।
हुँ। hmm.
तो वहाँ पर जो बायो अवेलेबिलिटी है न्यूट्रिएंट्स की, आप अगर रिसर्च भी देखेंगे साइड बाई साइड, तो जैसे जो न्यूट्रिशनल प्रोफाइल है किसी भी फल सब्जी का या किसी भी क्रॉप का, वो उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क आपको दिखेगा यूरोपियन नॉर्थ अमेरिकन और एशियन क्रॉप्स के बीच में।
हुँ।
तो ऑलरेडी हमारी जो ज़मीन है वो कम उर्वरा उर्वरक है, यानी कि कम फर्टाइल है।
हुँ। हुँ।
तो उस केस में हम ऑलरेडी कम न्यूट्रिशन ले रहे हैं, उस पर भी अगर हम अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर देंगे, फॉर एग्जांपल कि मैं जी ये दूध नहीं पीऊँगा या मैं अंडे नहीं खाऊँगा या फिर मैं प्याज लहसुन नहीं खाऊँगा, तो ऑलरेडी आपकी बॉडी में डेफिशिएंसीज हैं दस तरह की, वो और ज़्यादा डेफिशिएंट होकर आपकी बॉडी कहीं ना कहीं उसका आपको भुगतान करना पड़ेगा।
हुँ। हुँ। आप प्रोटीन की डेफ़िशिएंसी जो है बहुत खतरनाक स्तर पे है भारत के अंदर।
हम्म।
B twelve and vitamin D की डेफ़िशिएंसी तो एकदम पैंडेमिक के स्तर पे है। तो लोगों को पता नहीं है, लोग जीते रहते हैं, कहते हैं कोई दिक्कत ही नहीं हो रही।
यस।
फिर अचानक ही कुछ दिक्कत शुरू होती है और फिर पता चलता है फिर विटामिन की गोलियाँ चल रही हैं, सप्लीमेंट चल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो भई वो वहाँ तक पहुँचो ही क्यों?
या
पहले से थोड़ा ध्यान रखो।
yes, specially vitamin B twelve, जो अगर Vegan है कोई या वेजिटेरियन है तो उसको विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी तो हंड्रेड परसेंट होगी।
हुँ।
और इनफैक्ट आज की तारीख में विटामिन डी की डेफिशिएंसी भी अधिकतर लोगों को हो रही है सूरज में रहने के बाद भी।
हुँ। बहुत ज़्यादा है।
और क्लाइमेट चेंज की भी बात अगर हम करें तो अगर उसको भी देखा जाए कि अगर हम उस बेसिस पर भी अपनी डाइटरी प्रेफरेंस चेंज कर लें या सोचें उस बारे में, तो क्लाइमेट चेंज का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है, दो सबसे बड़े कंट्रीब्यूटर हैं।
हुँ।
सबसे पहला तो ह्यूमन एक्टिविटी, जिसको आप कम नहीं कर सकते, या तो पूरे इंसानों को पृथ्वी से हटा दीजिए, अपने आप क्लाइमेट ठीक हो जाएगा।
हुँ। हुँ। सही।
या फिर जो इनडायरेक्ट ह्यूमन एक्टिविटी, जैसे हमारा इंडस्ट्रियल जो डेवलपमेंट हो रहा है या वेहिकुलर एमिशन हो रहा है, तो वो इनडायरेक्टली सारा कुछ आता है बॉटम पर ह्यूमन एक्टिविटी से, कि अगर ह्यूमन ही कंट्रीब्यूट कर रहे हैं क्लाइमेट चेंज पे, ह्यूमन हटा देंगे तो सब सही हो जाएगा।
हुँ। हुँ। हुँ।
But that's not the real solution anyway,
<chuckles> वो वो सॉल्यूशन नहीं है।
नहीं है। बट एनवायरनमेंट के लिए बेहतर करने के और भी बहुत सारे तरीके हैं, तो उसके लिए Vegan बनना सबको ज़रूरी नहीं है। और दूसरी बात एक और मैं भूल जाऊँ उससे पहले कि मान लीजिए कि अगर आ, कल को सब लोग Vegan हो जाते हैं या सब लोग वेजिटेरियन हो जाते हैं, सब मीट ईटर हो जाते हैं, तो क्या ये आ, हमारे एनवायरनमेंट के लिए सही होगा? शायद नहीं होगा, क्योंकि एनवायरनमेंट का बैलेंस बिल्कुल आ, बिल्कुल बिगड़ जाएगा।
नहीं। नहीं, उसमें आप ये भी देखो कि अ, लोग ये कैसे भूल जाते हैं कि दुनिया की बहुत बड़ी आबादी सी-फूड पर पलती है। अगर आप वो छोड़ दोगे तो फिर उसके लिए फिर आप ज़मीन कहीं न कहीं जंगल साफ़ करोगे, उ उगाने के लिए।
हम्म हम्म बिल्कुल वो
हर जगह क क्लाइमेट है, हर जगह हर ज हर चीज़ अ अ, आज हम ऐसी जगह पर बैठे हैं कि भई यहाँ पर हमारे पास अ, फ्लैट लैंड है और वहाँ पर चीज़ें उ उग पा रही हैं, लेकिन बहुत सारी जगह दुनिया में ऐसी हैं, जहाँ पर इस तरह की फ़सलें नहीं उग सकती। वहाँ पर रास्ता यही है कि आप जानवर पालें और उनको अ, चराएँ और उसके बाद उनको कंज़्यूम करें। तो ऐसी भी जगह है, तो सारी चीज़ों को सोचकर हमें चलना पड़ेगा। ये इतना ईज़ी मुद्दा नहीं है कि जिसको कि बहुत ओवर सिम्प्लीफाई करके बहुत सारे गुरु एकदम परोस देते हैं सामने से कि भाई यही अल्टीमेट सॉल्यूशन है, Vegan हो जाओ।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल
बहुत कॉम्प्लेक्स टॉपिक है। इसको आप डीप में स्टडी करें, समझें, अपनी शरीर की ज़रूरतों को समझें, बाकी लोगों की ज़रूरतों को भी समझें, उनको भी कंसीडर करें, तब जाकर कोई सॉल्यूशन पर आप पहुँच सकते हैं।
हाँ, उसका बहुत अच्छा एग्जांपल है कि जैसे ऑस्ट्रेलिया में कैंगरूज की संख्या कभी बहुत कम हो गई तो लोगों ने कैंगरू मीट को खाना बंद कर दिया।
हम्म।
तो हुआ ये कि कैंगरू मीट का कंजम्पशन कम हो गया तो कैंगरू की संख्या बहुत बढ़ गई। इतनी बढ़ गई कि जो कैंगरूज थे वो सड़कों पर आने लगे और लोगों को परेशान करने लगे। तो सरकार ने सरकार ने ये नोटिफिकेशन दिया कि सब लोग कैंगरू मीट खाओ अब से, कि कैंगरूज की संख्या बहुत बढ़ गई है, तो उसकी हंटिंग को लीगल कर दिया गया। तो जब फिर फिर वो बैलेंस ऐसे बनता है। तो that's how things actually go कि जब हमें लगता है कि जिस चीज़ का बैलेंस बनना चाहिए वो उस समय पर ज़रूरी होता है। अगर हम सब एक तरीके से सोचने लग जाएंगे, एक तरह से काम करने लग जाएंगे, तो वो चीज़ हमें उसके अनफेवरेबल आउटकम भी आ सकते हैं, ये हमें सोचना होगा।
प्रॉब्लम किसी चीज़ को खाने या ना खाने से नहीं है। प्रॉब्लम आती है जब हम खाने को जोड़ लेते हैं प्राइड, घृणा या हिंसा से। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो, और इस वीडियो को शेयर कीजिए स्पेशली उन लोगों के साथ जो डाइट को लेकर भ्रमित हैं। तो होपफुली आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपके डाइटरी प्रेफरेंसेस के बारे में क्या व्यूज़ हैं? क्या आप Vegan हैं, वेजिटेरियन हैं या मीट ईटर हैं? अपने वैल्यूएबल ओपिनियंस कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए, बट एज़ यूजुअल मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि कमेंट सेक्शन को सभ्य बनाए रखें। अगर आपके कोई क्वेश्चन है डाइटरी प्रेफरेंस के बारे में या डाइट के बारे में या न्यूट्रिशन के बारे में, तो मुझे वो भी कमेंट्स में बताइए। हम अगले वीडियो में उस पर भी बात करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, इस वीडियो को लाइक कीजिए, Logical Aayaam को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे नए चैनल Logical Cast को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Arpit Explains के साथ जो podcast है वो आपको Logical Cast चैनल पर ही मिलेगा, जिसका चैनल लिंक और वीडियो लिंक मैं पिन कमेंट में डाल दूंगा। इसी तरह की एंगेजिंग बातचीत मैंने करी थी डॉक्टर एजुकेशन के साथ, जो कि अपने फील्ड के एक रिनाउंड एक्सपर्ट हैं। तो उनके साथ मैंने हर तरह के न्यूट्रिशन और डाइट से रिलेटेड, मेडिकल एडवाइस से रिलेटेड चीज़ों के बारे में बात की थी इस podcast में। तो इस अगर आपने ये podcast नहीं देखा तो इस podcast को यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। मिलूंगा इस वीडियो में, तब तक के लिए बी लॉजिकल।